Hello friends, welcome to my C G exam. आज से हम लोग छत्तीसगढ़ का एक रिवीजन करेंगे, क्योंकि अभी बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं। जैसे आप लोग को पता है ADEO आ रहा है, आप लोग इसकी प्रिपरेशन तो कर ही रहे होंगे। सिमिलरली एक असिस्टेंट ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर का भी पोस्ट आने वाला है। इस प्रकार मैंने सुना है कि RI रेवेन्यू इंस्पेक्टर का भी पोस्ट आने वाला है, हॉस्टल वार्डन भी आने वाला है। तो ये बहुत सारे एग्जाम होने वाले हैं। सो मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए एक रिवीजन सेशन लेके आऊं छत्तीसगढ़ का, और मेरा ये प्रयास जरूर रहेगा कि मैं इसे रेगुलर कराऊं। जिन लोगों का छत्तीसगढ़ थोड़ा वीक है वो लोग जरूर इस सेशन को अटेंड करें। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान से ताम्र लौह योगिन युगिन पाषाण स्तंभ के साक्ष्य मिले हैं? तो आप लोग को यह बताना है कि इनमें से कौन सा वो प्लेस है जहां से कॉपर आयरन स्टोन एज के जो औजार है या उससे संबंधित कुछ साक्ष्य मिले हैं। तो इसका आंसर है जहां से ताम्र लौह युगीन पाषाण स्तंभ के साक्ष्य मिले हैं वो स्थान वो स्थल है करही भदर। ये स्थान आपको याद रखना, करही भदर। इसके अलावा कुछ और प्लेसेस है, उसका नाम भी आपको याद रखना है। चिरचारी, चिरचारी, करही भदर, सोरर, करकाभाट। ये वो स्थल है करकाभाटा, ये वो स्थल है जहां से ताम्र लौह युगीन पाषाण स्तंभ के साक्ष्य मिले हैं। और ये चारों करही भदर, चिरचारी, सोरर, करकाभाट, ये सब कहां पर है? बालोद जिले में है। इसके अलावा एक जिले का नाम और याद रखना है, गढ़ धनौरा। गढ़ धनौरा, यहां से भी, ये कोंडागांव में है, यहां से भी ताम्र लौह युगीन पाषाण स्तंभ के साक्ष्य मिले हैं। तो मैं फिर से बता दूं, बालोद में चार जिले, चार जगह का नाम याद रखना है, करही भदर, चिरचारी, सोरर, करकाभाटा, और कोंडागांव में याद रखना है गढ़ धनौरा। इन प्लेसेस का नाम याद रखना, यहां से ताम्र लौह युगीन पाषाण स्तंभ के साक्ष्य मिले हैं। मैं आप लोग को एक बुक का नाम भी बता दे रहा हूं जो मैं एज अ रेफरेंस लिया हुआ हूं। मैं H R publication, Hariram publication की बुक, जो छत्तीसगढ़ की बुक आती है, छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन, ये बुक एज अ रेफरेंस ले रहा हूँ। आप चाहे तो कोई सी भी कोई सी भी बुक एज अ रेफरेंस पढ़ सकते हैं। सारी बुक्स अच्छी होती हैं, सब में अच्छे इंफॉर्मेशन ही होते हैं। कुछ बुक जल्दी अपडेट हो जाते हैं, कुछ बुक को जो पब्लिशर होते हैं वो उसे तीन साल चार साल में एक बार अपडेट करते हैं, ठीक है। तो आप कोई सी बुक ले सकते हैं एज अ रेफरेंस पढ़ने के लिए, कोई दिक्कत नहीं। मैं एच आर पब्लिकेशन की बुक एज अ रेफरेंस ले रहा हूँ। अब इसमें मैं आपको कुछ और इंफॉर्मेशन बता देता हूँ छत्तीसगढ़ के इतिहास से, जैसे पूर्व पाषाण काल के औजार कहाँ कहाँ से मिले हैं। तो आपको एक जगह नाम याद रखना है, सिंघनपुर की गुफा। सिंघनपुर की गुफा, यहां से मिला है पूर्व पाषाण काल के औजार। इसके अलावा रायगढ़ के छापामारा, भंवरखोल, गीधा, सोनबरसा से भी पूर्व पाषाण काल के औजार या पूर्व पाषाण काल से संबंधित साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। जैसे सिंघनपुर की गुफा से क्या मिला है, पत्थर के हस्तचलित कुदाल मिले हैं। चंवर ढाल की पहाड़ी भी रायगढ़ में स्थित है, याद रखना। सिंघनपुर की गुफा भी रायगढ़ में स्थित है। तो अगर एग्जाम में आता है, एग्जाम में ऐसे प्रश्न बनते हैं कि निम्न में से किस स्थल से पूर्व पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं, तो क्या क्या मैंने नाम बताया आपको, छापा मार, जैसे मैंने बोला छापा मारा, भंवरखोल बोला मैंने, गीधा बोला मैंने, सोनबरसा बोला। तो ये दो जो जगह है ना, ये कहाँ, यहां से पूर्व पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं। इसी प्रकार मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं कबरा पहाड़ से, जो कबरा हिल है वहां से, जो कि रायगढ़ में स्थित है। इसी प्रकार आपको कुछ स्थल के नाम और याद रखना है, कालीपुर, खड़गा घाट, गढ़चंदेला, घाट लोहांग, भातेवाड़ा, राजपुर। इन इन जगहों से भी मध्य पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं। जैसे लाल रंग की छिपकली, घड़ियाल, कुल्हाड़ी, ये सब कबरा पहाड़ से मिले हैं। तो प्रीलिम्स में या फिर व्यापम के एग्जाम में ये प्रश्न बन सकता है कि मध्य पाषाण काल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं। इसको सिंपल याद करना है, ये याद करने वाला चीज है, ठीक है। जो फैक्चुअल डाटा है ना, फैक्चुअल है ये चीज, जो फैक्ट्स हैं उसको आपको याद करना है, इसमें समझने लायक कुछ नहीं है, सिर्फ याद करना है। उसी प्रकार जैसे उत्तर पाषाण काल है, उत्तर पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल के साक्ष्य कहाँ कहाँ से मिले हैं, तो आप दो जगह नाम याद रखिए, एक धनपुर है, धनपुर, ये गौरेला पेंड्रा मरवाही, यहां से इसका साक्ष्य मिला है, जो पहले बिलासपुर में आता था, अब कहां चले गया, गौरेला पेंड्रा मरवाही। और एक जगह का और नाम याद रखिए, महानदी घाटी, महानदी घाटी या महानदी वैली, ये रायगढ़ में है। यहां से उत्तर पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं, ठीक। एक बहुत बढ़िया प्रश्न बनता है कि पाषाण घेरे, पाषाण घेरे ये कहां पर मिले हैं। पाषाण घेरे क्या होता है ना कि डेड बॉडीज को, शवों को शवों को दफना देते हैं जमीन में और उसके चारों ओर बड़े बड़े पत्थर ऐसे इस प्रकार रख देते हैं और उसको चारों ओर से घेर देते हैं। जैसे यहाँ पर शव दफनाया है तो उसको यहाँ पर पत्थर से इस प्रकार से घेर दिया गया है। पाषाण मतलब पत्थर, तो शवों को दफनाकर चारों ओर पत्थर से घेर देते हैं, उनको क्या बोलते हैं? पाषाण घेरे। तो छत्तीसगढ़ में पाषाण घेरे के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो एक नाम याद रखिए, बालोद जिले। बालोद से, बालोद में मिला है करही भदर, चिरचारी, सोरर। ये नाम याद रख लेना, एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन बना है। करही भदर, करही भदर, चिरचारी, सोरर, चिरचारी और सोरर। ठीक है, काफी दिनों बाद ये पेन टेबलेट में लिख रहा हूँ ना, तो हैंडराइटिंग खराब बन रही है। ठीक है, धीरे से ये भी सुधर जाएगा, थोड़ा आप आज चला लीजिए, कुछ दिनों में ये हैंडराइटिंग भी सुधर जाएगी। पेन टेबलेट में काफी दिनों से मेरा लिखा नहीं है। ठीक है, सो ये सब याद रख लेना। इस प्रकार एक क्वेश्चन बनता है कि पाषाण युग के औजार कहाँ से मिले हैं, तो आप एक नाम याद रखिए कबरा पहाड़ जो कि रायगढ़ में है, और सरगुजा में आपको याद रखना है जोगी मारा और सीता बेंगरा की पहाड़ी, यहां से मिले हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी गुफा निम्न में से कौन सी है? एकदम कॉमन, मतलब इजी क्वेश्चन है ये, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका आंसर हो जाएगा बोतलदा। बोतलदा। अब आप लोग मेरे को कमेंट करके बता दो ये बोतलदा ये जो गुफा है ये कौन से जिले में स्थित है। ठीक है, मैं आपको ये आप मुझे कमेंट करके बताइए। मैं कुछ और फैक्ट्स की ओर चलता हूँ। तो ये सेकंड क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बोतलदा, जो छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी गुफा है। ठीक, बोतल के शेप में है, ऐसा याद रख लो। बोतल सबसे लंबी होती है ना, बोतल कैसे होता है? लंबा होता है, तो ये गुफा भी कैसी है? सबसे लंबी है। तो मैं आपको एक फैक्ट बता रहा हूं कि सबसे प्राचीन गुफा, छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन गुफा कौन सी है? प्राचीन गुफा, तो सबसे प्राचीन गुफा आपको एक नाम याद रखना है, वो है सिंघनपुर की गुफा। सिंघनपुर की गुफा कहां पर है? रायगढ़ में। और उसके बाद नाम आता है कबरा पहाड़। कबरा पहाड़ ये भी कहां पर है? रायगढ़ में है। तो सबसे प्राचीन गुफा बोले तो क्या है? सिंघनपुर, और उसके बाद कबरा पहाड़, याद रख लेना। रायगढ़ जिले के ना कर्मागढ़, बसनाझर, उंगना, भैंसगढ़ी, लेखाभाड़ा, इनसे भी क्या है, शैलचित्र प्राप्त हुए हैं। ठीक है, ये सब याद रखते चलना। तो ये क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या हो जाएगा? बोतलदा। ये कहां पर है? रायगढ़ जिले में है, याद रख लेना। कहां पर है? रायगढ़ जिले में। अगला प्रश्न है, नौ पाषाण काल के अवशेषों की सर्वप्रथम जानकारी निम्न में से किसने दिया है? ये सीजीपीएससी प्रीलिम्स का दो हज़ार बीस का प्रश्न था।
चलिए इसका आंसर बताइए, नवपाषाण काल के अवशेषों की जानकारी किन्होंने दी है? तो इसका आंसर है भगवान सिंह बघेल और रविन्द्रनाथ मिश्र। इन दोनों ने नवपाषाण काल की जो अवशेष है या वहां से जो भी चीजें प्राप्त हुई हैं उनके बारे में जानकारी भगवान सिंह बघेल और रविन्द्रनाथ मिश्र ने दिया है। इसे याद रख लेना। अब इसमें एक चीज और बता दूं कि छत्तीसगढ़ के शैल चित्रों की जो खोज है सर्वप्रथम उन्नीस सौ दस में किसने किया था? तो एक अंग्रेज इतिहासकार थे, उनका नाम था एंडरसन। एंडरसन, इन्होंने छत्तीसगढ़ के शैल चित्रों की खोज की थी सबसे पहले। याद रखना इनका नाम, एग्जाम में प्रश्न बनता है छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ के शैल चित्रों। शैल चित्र का मतलब क्या होता है? शैल मतलब पत्थर, पत्थर में बने चित्र या पहाड़ों में बने चित्र, उसको क्या बोलेंगे? शैल चित्र। तो छत्तीसगढ़ के शैल चित्रों की सबसे पहले खोज उन्नीस सौ दस में अंग्रेज इतिहासकार एंडरसन ने की थी। इनका नाम आप याद रख लेना और इन्होंने ही इसके बारे में अध्ययन किया होगा, ठीक है। फिर इसका विस्तृत अध्ययन अमरनाथ दत्त ने किया, इन्होंने खोज किया, ठीक है। इन्होंने क्या किया? खोज किया, छत्तीसगढ़ के शैल चित्रों को खोज किया एंडरसन ने, और इसका विस्तृत अध्ययन किसने किया? अमरनाथ, अमरनाथ दत्त, ठीक है, ये याद रख लेना। अगला प्रश्न है, वैदिक काल में छत्तीसगढ़ को क्या कहा जाता था? वैदिक काल में छत्तीसगढ़ को क्या कहा जाता था? तो आपने इतिहास में पढ़ा होगा कि वैदिक काल जिसको हम लोग डिवाइड करते हैं करीबन पंद्रह सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व, है ना, ये उसका पीरियड ऑफ टाइम है, पंद्रह सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व। तो वैदिक काल को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। एक को हम लोग बोलते हैं ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल, और एक होता है उत्तर वैदिक काल। ये आपने इंडियन हिस्ट्री में पढ़ा होगा, उत्तर वैदिक काल, ये ऋग्वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल में क्या हुआ था? टोटल चार वेद होते हैं, आपने पढ़ा होगा। जब केवल ऋग्वेद की रचना की गई थी तो उस काल को क्या बोलते हैं? ऋग्वैदिक काल। और उत्तर वैदिक काल में बाकी तीन जो बचे उन वेदों की भी रचना हो गई थी। तो ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का टाइम पीरियड लिया जाता है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हजार ईसा पूर्व, और उसके बाद उत्तर वैदिक काल को लिया जाता है एक हजार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व। ये सब आपको याद नहीं रखना है, ये तो मैं एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, इंडियन जी एस में आपने पढ़ा ही होगा। तो ऋग्वैदिक काल में ना ये चीज याद रखना, ऋग्वैदिक काल में उस समय जो आर्य लोग थे ये केवल सिंधु नदी के आसपास तक बसे हुए थे। तो उन्होंने जो भी अपने बुक्स लिखे हैं, जैसे ये ऋग्वैदिक बुक है, तो उसमें ना केवल सिंधु नदी के आसपास की जो जगह है उसका उल्लेख किए हैं, मतलब वो छत्तीसगढ़ या नर्मदा नदी तक नहीं पहुंच पाए थे। तो उस समय वैदिक काल में छत्तीसगढ़ को क्या कहा जाता था इसके बारे में किसी को नहीं पता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, इसको याद रखना। लेकिन जब उत्तर वैदिक काल हम पहुंचते हैं, उत्तर वैदिक काल याद रखना, मेरे बात समझना मैं क्या बोल रहा हूँ। दो काल मैंने बताया, एक मैंने बोला ऋग्वैदिक काल और दूसरा मैंने कहा उत्तर वैदिक काल। तो उत्तर वैदिक काल आते आते ना जो आर्य है वो नर्मदा नदी तक पहुंच गए थे, ठीक है। उनके जो ब्राह्मण ग्रंथ है उसमें विंध्याचल पर्वत का वर्णन किया गया है, नर्मदा नदी का उल्लेख है। उस समय नर्मदा नदी को रेवा नदी के नाम से जाना जाता था, रेवा नदी, रेवा नदी, ठीक है। सो ये चीज याद रखना कि ऋग्वैदिक काल, ये जो ऋग्वैदिक काल है ना, इस समय आर्य लोग विंध्याचल पर्वत को पार नहीं किए थे, ठीक। विंध्याचल पर्वत को पार करेंगे तो पंजाब के बाद, मतलब जो उत्तर भारत है उसके बाद छत्तीसगढ़ आएगा ना, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश, तो इसका उल्लेख बिल्कुल नहीं है ऋग्वैदिक काल में। लेकिन उत्तर वैदिक काल में मतलब एक हजार से छह सौ ईसा पूर्व के बीच में वो पहुंच गए थे इस एरिया में, ठीक। तो ये याद रख लेना। अब मैंने इसका आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। लेकिन वैदिक काल में बस्तर को दक्षिण दिक् के नाम से भी जाना जाता था, इसको याद रख लेना, बस्तर को। और ऑब्वियसली ये कौन सा वैदिक काल होगा, उत्तर वैदिक काल होगा, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में बस्तर को दक्षिण दिक्, ये पी एस सी में प्रश्न बना है कि वैदिक काल में बस्तर को किस नाम से जाना जाता था, तो वैदिक काल में बस्तर को दक्षिण दिक्, ये याद रख लेना, वैदिक काल में बस्तर को दक्षिण दिक्। हाथीपोल की गुफा का संबंध है, जो हाथीपोल की गुफा है उसका संबंध निम्न में से किस काल से है? रामायण काल से, महाभारत काल से, वैदिक काल से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा जो हाथीपोल की गुफा है ना, एक सेकंड ये क्या हो गया, हाँ, हाथीपोल की गुफा रामायण काल से संबंधित है। हाथीपोल की गुफा किस काल से संबंधित है? रामायण काल। अब ये जो जगह होते हैं वो किसी काल से संबंधित कैसे है? अब ये गुफा है, ये तो रामायण काल से पहले भी रहा होगा, वैदिक काल में भी रहा होगा, लेकिन उस समय वैदिक काल के समय इस हाथीपोल की गुफा में कोई साक्ष्य नहीं मिले, ठीक। रामायण कालीन इस गुफा से कुछ साक्ष्य मिले होंगे, तो इसलिए हाथीपोल की गुफा का संबंध किस काल से ले लिया गया? रामायण काल से ले लिया गया, ठीक है। अब इसमें कुछ जैसे रामायण काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? तो रामायण काल में छत्तीसगढ़ को दक्षिण कोसल, दक्षिण कोसल के नाम से जाना जाता था, ये याद रख लेना पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि रामायण काल में बस्तर को किस नाम से जाना जाता था? तो बस्तर को दंडकारण्य, याद रख लेना दंडकारण्य, बस्तर को दंडकारण्य के नाम से जाना जाता था। इस समय दक्षिण कोसल की भाषा क्या थी? तो इस समय दक्षिण कोसल कोसल या छत्तीसगढ़ की भाषा थी कोसली। ये पी एस सी ने क्वेश्चन पूछा है कि छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है, तो छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? कोसली। याद रखना, दक्षिण कोसल की भाषा क्या थी? कोसली, और यही कोसली छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा भी है। ठीक, अब एक चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पर दक्षिण कोसल की राजधानी क्या थी? तो इसकी राजधानी थी कुशस्थली, कुश की स्थली, कुशस्थली। अब कुश, लव कुश राम जी के बेटे थे ना, ये भी एक कहानी है, बताता हूं कि उसका नाम कुशस्थली पड़ा। और दंडकारण्य की राजधानी थी मधुमंत, मधुमंत, ये राजधानी भी याद रख लेना। अब थोड़ा एक चीज बता रहा हूं, यहां से एक फैक्ट बता रहा हूं। ये समझ लो एक कोसल है, ये कोसल है, जगह है कोसल, इसको ले लेते हैं हम लोग दक्षिण कोसल, दक्षिण कोसल, और इसको ले लेते हैं उत्तर कोसल, उत्तर कोसल। दक्षिण कोसल में एक राजा हुए करते थे, उनका नाम था भानुमंत। राजा का नाम है भानुमंत, भानुमंत। भानुमंत की बेटी थी या पुत्री थी, उनका नाम है कौशल्या। अब आप कौशल्या समझ गए होंगे, कौशल्या। तो कौशल्या का विवाह हुआ था उत्तर कोसल के राजा, उत्तर कोसल के राजा जिनका नाम था दशरथ, दशरथ। उत्तर कोसल, उत्तर कोसल के राजा दशरथ किसका विवाह राजा भानुमंत की पुत्री कौशल्या के साथ हुआ। ठीक, राजा भानुमंत की कोई पुत्र नहीं थे, तो ये जो दक्षिण कोसल का जो एरिया है वो किनको मिल गया? राजा दशरथ को मिल गया। अब ये जो ये पूरा एरिया है, ये वाला, ये पूरा एरिया किसका हो गया? राजा दशरथ का हो गया। ठीक है, क्योंकि राजा भानुमंत के कोई पुत्र नहीं थे। ठीक, ये समझ में आया? मतलब ये समूचे एरिया श्री राम जी को मिले, भगवान राम को मिले। अब भगवान राम के बाद जो उनके दो बेटे थे, एक का नाम था लव और एक का नाम है कुश। ठीक, अब भगवान राम के बाद ये जगह भी तो किसी ना किसी को मिलेगा ना, तो ये वाला जगह जगह है, ये उत्तर कोसल, ये वाला जो जगह है, ये दिख नहीं रहा है तो पेन का कलर चेंज कर दे रहा हूँ एक सेकेंड। ये वाला एरिया, ये वाला जो एरिया है ये मिला लव को, और ये जो नीचे वाला एरिया है जिसको हम दक्षिण कोसल बोलेंगे, दक्षिण कोसल किसे मिला? कुश को। तो दक्षिण कोसल मिला कुश को, इसलिए इसकी राजधानी हो गई कुशस्थली। और उत्तर कोसल किसको मिला? लव को। ठीक, यहां तक बात समझ में आया होगा। एक चीज और फैक्ट याद रखिए कि माता कौशल्या का जन्म स्थल कौन सा है?
एक सेकेंड, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं पहले। हाँ, माता कौशल्या का जो जन्म स्थल है वो रायपुर का चंद्रखुरी है। चंद्रखुरी, चंद्रखुरी में भी हाल ही में हाल ही में कौशल्या माता मंदिर में भगवान राम के कितने फीट की मूर्ति का उद्घाटन हुआ है, ये आप मुझे कमेंट करके बताना। जहां तक मुझे याद आ रहा है इक्यावन फीट है, एक बार आप चेक करके कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो ये याद रखना, जो चंद्रखुरी है, रायपुर का चंद्रखुरी, यहाँ पर कौशल्या माता का क्या हुआ था, जन्म हुआ था। और यहाँ पर उन्नीस सौ तिहत्तर में कौशल्या माता का मंदिर भी बनाया गया है, कौशल्या का मंदिर, कौशल्या का मंदिर, ठीक है। और यहाँ पर अभी हाल ही में भगवान राम का इक्यावन फीट मुझे याद आ रहा है, आप एक बार चेक कर लेना और कमेंट करके बताओ मुझे कितने फीट ऊंचे मूर्ति का उद्घाटन किया गया है, ठीक। तो ये सारे फैक्ट्स हो गए, इनको याद रख लेना। और उसी प्रकार कुछ स्थल भी हैं जो रामायणकालीन स्थल है, जैसे अभी हमने पढ़ा हाथीपोल की गुफा, ठीक, हाथीपोल की गुफा है, ये कहाँ पर है, सरगुजा में है। सरगुजा में और भी राम रामायणकालीन स्थल है, और भी रामायणकालीन स्थल है, जैसे कि रामगढ़ की पहाड़ी है, रामगढ़ नाम से क्लियर है, राम रामायणकालीन होगा, रामगढ़ की पहाड़ी। सीता बेंगरा की पहाड़ी, ये भी नाम से क्लियर हो जा रहा है कि ये भी रामायणकालीन है। राम रामगढ़ की पहाड़ी, सीता बेंगरा की पहाड़ी, लक्ष्मण बेंगरा की पहाड़ी, लक्ष्मण बेंगरा, तो इस नाम से क्लियर हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन हाथी पोल नाम से क्लियर नहीं हो रहा है, इसलिए क्वेश्चन बन गया। ये तीनों, ये चारों जगह, हाथी पोल, रामगढ़ की पहाड़ी, सीता बेंगरा, लक्ष्मण बेंगरा, ये सब कहाँ पर है, सरगुजा में है, सरगुजा जिला में है, ठीक। किष्किंधा की पहाड़ी भी या किष्किंधा की गुफा भी कहाँ पर है, सरगुजा में है। एक रायगढ़ में एक फेमस झरना है, इसका नाम क्या है, राम झरना, राम झरना, यहाँ ये भी क्या है, रामायणकालीन स्थल है, राम झरना, ठीक है। जांजगीर जांजगीर चांपा में एक स्थल है खरौद, यहाँ पर खरदूषण का साम्राज्य था, ठीक। शिवनी नारायण है, शिवनी नारायण तो काफी फेमस है, भगवान राम ने माता शबरी के जूठे बेर खाए थे। इसी प्रकार बलौदा बाजार में एक जगह है बार नवापारा, बहुत इंपॉर्टेंट, बार नवापारा, बार नवापारा अभ्यारण्य भी है ना, तो बार पार नवापारा अभ्यारण्य में स्थित है तुरतुरिया, जहां पर क्या है, वाल्मीकि का आश्रम है। तुरतुरिया, यहाँ पर किसका आश्रम है, महर्षि वाल्मीकि। यहीं पर इस तुरतुरिया में या महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में लव कुश का जन्म हुआ था। देखो पूरा रामायण कालीन जितने स्थल हैं सब आपको छत्तीसगढ़ में मिल जाएंगे, ठीक। इसी प्रकार एक स्थल है धमतरी सिहावा पर्वत, यहाँ पर श्रृंगी ऋषि का आश्रम है। धमतरी में सिहावा पर्वत, यहाँ से महानदी का उद्गम भी है, याद रखना। जो श्रृंगी ऋषि है ना, उनकी प्रिय शिष्या महानंदा, उनके नाम पे महानदी का नामकरण हुआ है। ठीक है, कांकेर में पंचवटी है, यहाँ से रावण द्वारा सीता का हरण की घटना का उल्लेख मिलता है। ठीक है, ये सब याद रखना। और जो करंट में जो क्वेश्चन बनेगा, राम वन गमन पथ, राम वन गमन पथ, इसको थोड़ा देख लेना। यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है, ADO ABEO जो भी एग्जाम होने वाला है उनमें एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। ठीक है, टोटल इक्यावन स्थल का चयन किया गया है। ठीक, टोटल इक्यावन स्थल का चयन किया गया है, इसको भी याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, महाभारत काल में रतनपुर को किस नाम से जाना जाता था? ठीक, अच्छा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले बता दूं, महाभारत काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? तो उसको प्राक कोसल, प्राक कोसल या कोसल के नाम से जाना जाता था। बस्तर का नाम महाभारत काल में बस्तर का नाम था कांतार। जैसे रामायण काल में बस्तर का नाम दंडकारण्य है, उसी प्रकार महाभारत काल में बस्तर का नाम कांतार, ये सब याद रख लेना। रतनपुर को रत्नावलीपुरी और मणिपुर, ये दोनों नाम से जाना जाता था। ठीक है, महाभारत काल में इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों। महाभारत काल में रतनपुर को रत्नावलीपुरी और मणिपुर, इन दोनों नाम से जाना जाता था। आरंग को भांडेर के नाम से जाना जाता था। आरंग कहां पर है, कौन से जिले में? रायपुर जिले में। आरंग, आरंग को भांडेर इसका प्राचीन नाम था। खल्लारी जो कि महासमुंद में है, इसका प्राचीन नाम था खल्लवाटिका। सिरपुर कौन से जिले में है? महासमुंद में। इसको चित्रांगदपुर से नाम से जाना जाता था। याद रखना, महाभारत काल में महाभारत काल में सिरपुर को सिरपुर को किस नाम से जाना जाता था? चित्रांगदपुर, चित्रांगदपुर। इसी प्रकार गुंजी को दमोदहरा के नाम से जाना जाता था। गुंजी, गुंजी को दमोदहरा, दहरा, दमोदहरा। ठीक है, अभी शक्ति में हम जांजगीर चांपा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रभु आनंद कुटी विहार, जहां से गौतम गौतम बुद्ध की मूर्ति मिली है या स्थापित है, ये कहां पर है? अब प्रश्न है कि प्रभु आनंद कुटी विहार निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो ये जो स्थल है ना, प्रभु आनंद कुटी विहार, ये बौद्धकालीन स्थल है। यहाँ से गौतम बुद्ध की मूर्ति स्थापित है यहाँ पर। तो ये कहाँ पर है? सिरपुर में है। प्रभु आनंद कुटी विहार कहाँ पर है? सिरपुर। सिरपुर कहाँ है? महासमुंद में।
आपने एक बौद्ध ग्रंथ का नाम सुना होगा, अवदान शतक। नहीं सुना होगा तो याद रख लो, अवदान शतक एक बौद्ध ग्रंथ है। इस बौद्ध ग्रंथ से ये जानकारी मिलती है कि गौतम बुद्ध जो है ना, सिरपुर की यात्रा किए थे। ठीक है, ये याद रखना, मतलब महासमुंद आए थे। अब आपको बौद्धकालीन कुछ स्थल के नाम बता दूं, जैसे सिरपुर है। सिरपुर में क्या है? स्वास्तिक विहार एक है। सिरपुर में क्या क्या है? प्रभु आनंद कुटी विहार तो है, इसके अलावा एक स्वास्तिक विहार है, स्वास्तिक विहार है, प्रभु आनंद कुटी विहार है, बौद्ध टीला है यहाँ पर, बौद्ध टीला, तीवर विहार है यहाँ पर। सिरपुर में क्या है? तीवर विहार, तीवर विहार, ठीक है। इसके अलावा कोंडा गांव में ना भोंगापाल एक जगह का नाम है, भोंगापाल, भोंगापाल ये कहाँ पर है? कोंडा गांव में। ये भी बौद्धकालीन स्थल है। मल्हार, यहाँ उत्खनन से ना अनेक बौद्ध की मूर्ति मिली है। ठीक है, सब याद रख लेना आप। इसी प्रकार ना कुछ जैन धर्म से संबंधित स्थल है, उसको भी यहाँ पर बता देता हूँ फटाक से। जैन धर्म से जैसे एक है ऋषभदेव का जो प्रथम तीर्थंकर है ना, उनसे संबंधित साक्ष्य मिले हैं गुंजी से, गुंजी जो कि शक्ति में है ना, पहला। सेकंड याद रखो भाटागुड़ा, भाटागुड़ा एक जगह का नाम है, बस्तर में है ये। यहां से सोलहवें तीर्थंकर, सोलहवें तीर्थंकर जिनका नाम था शांतिनाथ, शांतिनाथ, इनके बारे में जानकारी मिली है। तीसरे स्थल का नाम याद रखो नगपुरा, जो कि दुर्ग में है। नगपुरा कहाँ स्थित है? दुर्ग में। यहां से पार्श्वनाथ जो कि तेईसवें तीर्थंकर थे ना, पार्श्वनाथ जो कि तेईसवें ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर थे, उनके बारे में जानकारी मिली है। और चौथा आपको याद रखना है रायपुर का आरंग, रायपुर का आरंग, यहां से चौबीसवें तीर्थंकर महावीर जैन से संबंधित साक्ष्य मिले हैं, या यहां पर उनकी मंदिर है, ऐसा याद रख लो। ये चार स्थल है। पहला गुंजी दमोदरहा जो कि शक्ति में है, यहां से प्रथम तीर्थंकर <coughs> ऋषभदेव से संबंधित जानकारी मिले हैं।
शांतिनाथ जो कि सोलहवें तीर्थंकर है यहाँ, ये कहाँ? भाटागुड़ा बस्तर। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ, जो इनके बारे में जानकारी नगपुरा दुर्ग से, और चौबीसवें तीर्थंकर महावीर जैन, इनके बारे में आरंग रायपुर से जानकारी प्राप्त हुई है। ठीक है, ये कुछ इंफॉर्मेशन है, इसे याद रखना। अगला क्वेश्चन है कॉइन्स, सिक्के, मुद्रा, ये सब याद रख लेना, एग्जाम में बिल्कुल क्वेश्चन बनता है। अभी क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त नहीं हुए, कहां से प्राप्त नहीं हुए हैं? तो ठठारी से प्राप्त हुआ, अकलतरा से भी हुआ, तारापुर से भी हुआ, चक्करबेड़ा, चक्करबेड़ा से मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त नहीं हुए हैं। ठीक, चक्करबेड़ा से नहीं हुआ है, चक्करबेड़ा से सातवाहन वंश के प्राप्त हुए हैं। कहां से? सातवाहन वंश। इनके सिक्के कहां से मिले हैं? चक्करबेड़ा से, जो कि बिलासपुर में है। तो मौर्यकालीन सिक्के कहां कहां से मिले हैं मैं बता दूं फिर से। ठठारी जो कि सक्ती में है, अकलतरा से भी मिला है जो कि जांजगीर में है, सारंगढ़ में दो जगह नाम याद रखना है, बार व देवगांव। सारंगढ़ में बारगांव देवगांव, बारगांव व देवगांव, इसको नाम याद रख लेना, बारगांव और देवगांव, ये सारंगढ़ में है। रायपुर में तारापुर, आरंग, उड़ेला, इन स्थानों से मौर्यकालीन सिक्के की प्राप्ति हुई है, ये सब याद रखना। मौर्यकालीन को शिलालेख भी मिले हैं। शिलालेख का मतलब क्या हो जाएगा? शिला मतलब पत्थर और लेख का मतलब लिखा हुआ कुछ, तो पत्थर में कुछ लिखा हुआ। तो ये रामगढ़ की पहाड़ी में स्थित जोगी मारा की गुफा, ठीक, जोगी मारे रामगढ़ की पहाड़ी में स्थित क्या है? जोगी मारा, जोगी मारा की गुफा, यहां से शिलालेख मिला है जो कि मौर्यकालीन संबंधित है। इसकी भाषा मैं बता दूं पाली भाषा में लिखा हुआ है और लिपि क्या है? ब्राह्मी। इतना याद रख लेना। गुंजी शिलालेख का संबंध किससे है? तो जो गुंजी शिलालेख का संबंध है ना, वो सातवाहन वंश से है, ये भी याद रख लेना। ठीक है, सातवाहन की कुछ मुद्रा मिले हैं या कॉइन्स मिले हैं, कहाँ कहाँ से मिले हैं? बालपुर से मिला है। बालपुर कहाँ पर है? सक्ती में। मल्हार बिलासपुर और चकरबेड़ा ये भी बिलासपुर। इन स्थल से, ये जगह है जहां से सातवाहन वंश के कॉइन्स मिले। उसी प्रकार इनका एक कास्ट स्तंभ, इसको वुडन पिलर बोलते हैं। कास्ट मतलब लकड़ी, कास्ट स्तंभ, वुडन पिलर, ये कहां से मिला है? किरारी ग्राम शक्ति, किरारी ग्राम शक्ति, ये किससे संबंधित है? तो सातवाहन वंश से संबंधित है, ये सब याद रख लेना।
राजा महेंद्र सिंह का संबंध किस राजवंश से है? तो राजा महेंद्र सिंह का संबंध जो है वो वकाटक वंश से है। ठीक है, कौन से वंश से? वकाटक वंश। प्रयाग प्रशस्ति जो कि समुद्रगुप्त का है ना, उसमें क्या हुआ था, उन्होंने अपने दक्षिण अभियान के दौरान दक्षिण कोसल के राजा महेंद्र सिंह, ये राजा महेंद्र सिंह को पराजित किया था। ठीक, तो ये याद रख लेना। तो आज हमने को टोटल दस क्वेश्चन देखे और कुछ एक्सप्लेनेशन देखे। अगर एक्सप्लेनेशन को मिला के दे और ये दस क्वेश्चन को मिला दे तो कम से कम पचास क्वेश्चन आज हम लोग डिस्कशन किए हैं। मैं कोशिश करूंगा बहुत जल्द सेकंड वीडियो भी लेके आऊं जिसमें हम लोग पूरे छत्तीसगढ़ के इतिहास को कवर करेंगे। ठीक है, ये रिवीजन सेशन है, आप भी पढ़ के आइए और यहाँ पर और अच्छे से समझने का प्रयास करिए। जो भी डाउट है वो क्लियर करिए, कोई और डाउट होगा तो कमेंट करना, इसका मैं आंसर जरूर करूंगा।